नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। मैं आज आपके लिए नेशनल कमीशन एंड कमेटी से रिलेटेड एक और इम्पॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ। आज कुछ बचे हुए जो काफ़ी इम्पॉर्टेंट हैं उनके बारे में, जिनको आपको आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया होना चाहिए, वो बाकी बचे हुए कमीशंस एंड जो इम्पोर्टेंट टर्म्स जो कि एजुकेशन में यूज़ होती है वो आपके लिए लेकर आया हूँ। तो वीडियो को गौर से देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। बेसिकली हमने जितने भी आपके साथ कमीशन थे हर एक का आपके साथ डिटेल में स्टडी कर लिया है, तो मुझे लगता नहीं कि अब कुछ बचा होगा। अगर कुछ बचा है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, हम उसको भी कवर करवा देंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारे पास आता है टेक्निकल एंड मैनेजमेंट एजुकेशन। अब टेक्निकल एंड मैनेजमेंट एजुकेशन के लिए गवर्नमेंट ने क्या-क्या किया था? Total there are 25 recognized technical institute at the first degree level with an annual admission capacity of 60,000 and 1 lakh students respectively. Facilities for post-graduation studies and research work has been created in 160 institutes and there are 4 technical teachers training institute at Calcutta, Bhopal, Chandigarh and Madras. तो यहाँ पे बताया गया है कि आपके पास जो टोटल 256 रिकॉग्नाइज टेक्निकली एजुकेशन से रिलेटेड इंस्टीट्यूट थे, जिनमें जो एडमिशन की कैपेसिटी थी वो 60,000 थी पर एनुअल एडमिशन कैपेसिटी, एंड जो उनके पास स्टूडेंट्स थे तकरीबन 1 लाख स्टूडेंट जो है वो यहाँ पे थे। एंड फैसिलिटी के लिए इन्होंने रिसर्च वर्क के लिए 160 इंस्टीट्यूट भी खोले हुए थे। एंड जो फिर फोर मेन इंस्टीट्यूट थे इनके वो थे कलकत्ता, भोपाल, मद्रास एंड चंडीगढ़ में। ओके, इसके बाद हमारे पास आता है क्वालिटी वुमेन एजुकेशन। तो ये प्रोग्राम कब इनिशिएट हुआ था आपके पास? 1989 में वुमेन एजुकेशन के लिए, क्वालिटी एजुकेशन फॉर वुमेन। इसका एम क्या था? Creating an environment for women to seek knowledge and information with the view to bring about a change in their perspective, perception about themselves and that of the society. यानी वुमेन्स के स्टेटस को ऊपर उठाना इसका मेन मोटिव था। और ये कब आया था आपके पास? 1989 में आया था। यही आपके लिए जानने वाली यहाँ पे बात है कि क्वालिटी एजुकेशन फॉर वुमेन कब आया था आपके पास? 1989 में आया था। ओके, उसके बाद हमारे पास आता है national council of rural institute. अब national council of rural institute कब आया था? The council was constituted on 19 October 1995 as autonomous organisation fully fund by the central government to promote rural education on the Gandhi's revolutionary idea on education.
तो जो national council of rural institute है वो कब आया था आपके पास? नाइनटीन्थ अक्टूबर 1995 को वो आपके पास यहाँ पे आया था। एंड इसका क्या काम था आपके पास कि जो गांधी जी के आइडिया थे एजुकेशन में उसको वहाँ पे इम्प्लाई करना एंड जो रूरल इंस्टीट्यूट्स हैं यानी रूरल एरियाज़ हैं उनमें इंस्टीट्यूट्स को एस्टेब्लिश करना। इसके बाद हमारे पास integrated education for disable child. अब integrated education for disable child के लिए कब स्कीम आई थी? अब यहाँ पे आपके पास डायरेक्टली यहाँ से बन जाता है कि ये किसके लिए था? फॉर डिसेबल चिल्ड्रन के लिए था कि उनको इक्वल एजुकेशन मिलनी चाहिए। एंड ये कब आया था आपके पास? 1987 से 88 के बीच में ये प्रोग्राम शुरू हुआ था। And under the provision 100% financially assistant to give the state government for the creating necessary facility for disabled children in school. At present 45,000 disabled children are being provide assistance under the scheme. तो एक तकरीबन कितने 45,000 स्टूडेंट जो है इसके अंडर अभी स्कीम में काम कर रहे हैं। एंड इसका जो मेन मोटिव था वो था कि जो डिसेबल स्टूडेंट्स हैं, डिसेबल चाइल्ड हैं, उनको स्कूल्स में हर एक फैसिलिटी प्रोवाइड करवाना, ये स्टेट गवर्नमेंट की जिम्मेदारी थी। 100% फाइनेंशियली उनकी हेल्प करना पूरी की पूरी तरह। ओके, नेक्स्ट आता है नेशनल बुक ट्रस्ट। अब नेशनल बुक ट्रस्ट किसके द्वारा लाया गया था? ये आपके पास लाया गया था department of education and M H R D के द्वारा। Play an important role in book promotion programme the NBT यानी national book trust subsidised publication of economically priced book for higher education. NBT organise book fair, festival, exhibition, seminar, symposia and workshop to promote interaction among readers, writers, intellectuals, publications and book sellers. तो नेशनल बुक ट्रस्ट जो है ये बुक से रिलेटेड है आपके पास। ओके, किसी भी तरह की बुक हो, स्पेशली हायर एजुकेशन के लिए बुक्स प्रोवाइड करवाना इनका मेन मोटिव था। इसके बाद है Sahitya Akademi. तो Sahitya Akademi किस चीज़ से रिलेटेड है? जो आपके पास साहित्य है। It mean the academy was found by central government on twelfth March 1954 for the development of literacy standard. The academy has recognized 22 languages in which its program are implemented. The academy has 4 regional office at Bombay, Calcutta, Bangalore and office at Madras, which look after the program in language of the respective region. Okay, तो जानने के लिए यही है कब ये आपके पास आई थी, सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू आई थी ट्वेल्थ मार्च 1954 को। इसके अंडर 22 लैंग्वेज आपके पास आती है। 4 इसके मेन रीजनल ऑफिस हैं, बॉम्बे में, कलकत्ता में, बेंगलोर में एंड मद्रास में। ओके, नेक्स्ट हमारे पास Asiatic Society. अब Asiatic Society कब आई थी? ये काफ़ी पुरानी है, आपने इसके बारे में भी सुना होगा। तो ये कब आई थी आपके पास? 1784 में बनी थी और ये विलियम जोन्स के द्वारा लाई गई थी। This institution provide to the foundation head of all library and scientific activity in India. The society has a rich collection of rare books, manuscripts, coins, old painting, inscription and archival material. तो जो Asiatic Society है वो आपके पास एक लाइब्रेरी है जिसमें जो है या इसकी जो इन्वेंशन हुआ था या बनाई गई थी, फाउंडेशन थी, वो कलकत्ता में 1784 को सर जॉन विलियम्स के द्वारा या सर विलियम जोन्स के द्वारा बनाई गई थी। एंड इसका जो मेन था या जो ये सोसाइटी थी वो प्रोवाइड करवाती थी। This institute provide the foundation of all library and sorry not library, जो literary and the scientific activity in India. जितनी भी एक्टिविटीज़ होगी इंडिया में साइंटिफिक से रिलेटेड वो भी इनका एम था प्रोवाइड करवाने का। तो society has a rich collection of rare books, उनके पास सभी बुक्स थी, ओल्ड पेंटिंग थी, जितना भी मटेरियल था वो उनके पास अवेलेबल था। एंड नेक्स्ट हमारे पास लास्ट आती है khuda Bakhsh oriental public library. This ये द लाइब्रेरी एस्टेब्लिश इन 1891। ये लाइब्रेरी कब आई थी आपके पास? 1891 में आई थी। Has a rich collection of over 18,000 Arabic and Persian या Persia manuscripts and over two zero two thousand Mughal and Rajput painting, beside one lakh forty eight thousand printing books and periodically. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स थी जो यहाँ पे बचती है। तो जो भी टर्म्स थी चाहे छोटी से छोटी हो वो सभी हम आपके साथ स्टडी करेंगे। तो इसलिए मैं आपके लिए इस वीडियो को लेके आया हूँ। ज़्यादा इसमें जानने के लिए कुछ भी नहीं है, जो था वो मैंने आपके साथ यहाँ पे स्टडी कर लिया। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.